नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Suresh Parihar आज आप सभी के लिए एक वीडियो लेकर आया हूं जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर है और ये टॉपिक है कि हम अपने mind को overthinking से कैसे बचाएं। और ये ख़ास तौर पर जो स्टूडेंट्स लोग होते हैं या फिर जो लोग Businessman हैं उनको ये बहुत ज़्यादा समस्या आती है कि सर जब भी हम थोड़ी सी परेशानी में होते हैं या फिर कुछ टाइम के बाद में mind अपने आप तेज़ी से चलने लग जाता है, काम कुछ भी नहीं होता है लेकिन mind के अंदर बहुत सारी बातें चलने लग जाती है, mind बहुत ज़्यादा सोचने लग जाता है और इस वजह से हमारा जो mind है वो विचलित हो जाता है, परेशानी में आ जाता है, हम भी टेंशन में आ जाते हैं कि काम कुछ हो नहीं रहा, बातें बहुत ज़्यादा आती है और इसकी वजह से हमारा ध्यान नहीं लग पाता, हम कौन सा काम करें और कौन सा काम न करें इस बात का पता नहीं चलता है और हमारी जो प्रोडक्टिविटी है, काम करने की जो क्षमता है, वो क्षमता खराब हो जाती है। दोस्तों, इस पूरी समस्या को हम कैसे बहुत ही आसान बना सकते हैं, इसके लिए मैं आपको पहले एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। ये कहानी आज से करीबन 15 से 20 साल पुरानी कहानी है, जिसके अंदर कुछ दोस्त होते हैं, लगभग 5 दोस्त, और वो निकलते हैं मोदी जी की तरह लक्षद्वीप की सैर पर और वहाँ पर जाकर वो लोगों से पूछते हैं कि भाई हमें जो लक्षद्वीप है उसके विभिन्न प्रकार के जो, जो जगह है देखने लायक वो हमें देखनी है। तो वहाँ से वो बाइक लेते हैं, उनको बाइक मिलती है और उनको एक मैप मिलता है, क्योंकि उस वक्त कोई गूगल मैप ऐसा कम था और उनके पास में भी कोई ज़्यादा सुविधा नहीं थी, तो उनको एक मैप मिलता है और साथ में बाइक दी जाती है और उनको बोलते हैं कि आप इस ट्रैक से जाना, इस प्रकार से जाओगे, फिर ऐसे मुड़ोगे और वो पूरा चीज़ देखने के बाद में फिर आप आगे यहाँ पर जाके आपका जो स्टे है वो हो जाएगा। उन्होंने कहा ठीक है मैम चलते हैं। दोस्तों वो निकल जाते हैं और बीच में नदियाँ आती है, बीच में जो समुंदर है वो आता है, बीच आता है और साथ में कुछ जंगल भी आता है। लेकिन आगे चलते चलते उनको भी पता नहीं होता और वो वहाँ की जो प्राकृतिक जो सुंदरता है वो उसको देखने में इतने ज़्यादा मस्त हो जाते हैं कि वो भूल जाते हैं कि हमें किधर जाना है, कहाँ जाना है, कैसे। और कुछ ही टाइम के बाद में उनको एहसास होता है कि हम पता नहीं कहाँ ही जा रहे हैं, हमें आइडिया नहीं हो रहा कि ये किस प्रकार से हम जा रहे हैं, हम क्या हम सही तो जा रहे हैं। अब ये विचार एक के mind में आता है तो वो चलती हुई बाइक से दूसरे को रोकने की कोशिश करता है और थोड़े ही देर में दो, जो सभी जो दोस्त है वो एक जगह पर रुकते हैं और वो ये इशू उठाते हैं कि हमें ऐसे लगता है कि हो सकता है हम रास्ता भूल गए हैं। और इस बात के लिए थोड़े ही देर में सभी लोग एग्री हो जाते हैं और उनके साथ में भी वही कंडीशन होती है जो दरअसल आज का जो टॉपिक है कि overthinking में आ जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा सोचने लग जाते हैं कि अब करें क्या, किधर जाएं, किधर किधर से होगा। और इसके बाद में वो कहते हैं कि चलो हम चलते हैं और मुझे लगता है कि इस वाली दिशा के अंदर सही रहेगा। वो थोड़ा दूर उधर चलते हैं, लेकिन वहाँ पे जाते ही उनको फिर से वो उनकी जो समस्या है overthinking, वो उनको उनका जो रास्ता है उसके ऊपर वो डाउट पैदा कर देती है। उसके बाद में कभी वो इधर घूमते हैं, कभी किधर ही घूमते हैं, लेकिन लगभग एक से डेढ़ घंटा वो इस प्रकार से घूमते रहने के बाद में बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। परेशान होने के बाद में वो कहते हैं कि अब करे तो करे क्या, किधर चलें, क्या करें, पेट्रोल कितना कर, बचा है बाइक में, बहुत सारे सवाल उनके मन में चलते हैं। तभी उनमें से एक जो है लड़का, वो बहुत ही एक अच्छा उनमें से माना जाने वाला लड़का होता है, जो कि हर एक समस्या का समाधान करने में एक्सपर्ट मानते हैं। तो वो कहते हैं कि दोस्तों ऐसे है कि हम मुसीबत में फंस तो गए हैं, लेकिन अगर आप मेरे से एक थोड़ा पूछोगे, अगर मेरी एक आप बात मानो तो मैं आपको कुछ राय देना चाहता हूँ। तो उन्होंने बोला कि आप बताओ ज़रूर, हम तो बड़े फंसे हुए हैं, अब तो कोई रास्ता ही नहीं है। तो उसने कहा कि अपने को सबसे पहले थोड़ी देर रुकना चाहिए, थोड़ी देर आराम करना चाहिए और अपने को ठंडे मन से अब सोचना चाहिए कि अब इस समस्या से कैसे बाहर आ सकते हैं। तो सभी उस बात के लिए एग्री हो गए। उसके बाद में वो आराम से बैठे और उन्होंने देखा कि भाई अभी जो हमारे पास में लगभग ढाई घंटे का और टाइम है, क्योंकि सूर्य अभी जो है वो अस्त होने वाला था, शाम हो रही थी, लगभग चार बजे का जो टाइम है वो हो रहा था। उन्होंने बोला लगभग साढ़े छः तक जो सूर्य है वो अस्त होगा, तो ढाई घंटे में हम पार तो निकल जाएंगे, ये तो संभव है। अब ये बात जैसे ही वो बोली, सभी के थोड़ा सा आराम आया। उसके तुरंत बाद उसने बोला कि हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें भले हमारी स्पीड भले कम रहे, लेकिन हमारी जो दिशा है वो सही हमारी होनी चाहिए। सभी लोग इस बात के लिए एग्री हो गए कि हमारी जो दिशा है वो सही होनी चाहिए। तो उन्होंने बोला कि दिशा के लिए हमें हमें जो नक्शे दिए हुए हैं इसका उपयोग करें। तो उन्होंने कहा कि नक्शे के तो अभी थोड़ी देर पहले ही उपयोग कर रहे थे, लेकिन हमें समझ में नहीं आ रहा और हम तो यहाँ पर फंस गए। तो उन्होंने बोला कि अभी तक हमें हम सिर्फ नक्शे देख रहे थे, जो हमारे को जो मैप दिया गया वो देख रहे थे, लेकिन अब हमें नक्शे को मिलान करना है किसी ऐसी चीज़ के साथ में जो हमें दिशा का ज्ञान सही सही करवाए। उन्होंने बोला ऐसी क्या चीज़ हो सकती है। तो थोड़ी देर उन्होंने सोचा और उसके तुरंत बाद एक के विचार आया कि क्यों न सूर्य को, जो सूरज है, क्योंकि वहां पर उस वक्त तक सूर्य था, क्योंकि क्यों न सूर्य को हम दिशा के लिए उपयोग करें। तो सभी इस बात के लिए एग्री हो गए। और उसके तुरंत बाद उन्होंने सूर्य का जो एस्टिमेशन है वो किया कि ये सूर्य अभी यहाँ पे है और हमारा जो मैप है वो ये कहता है कि हम यहाँ से चले थे, तो इसका मतलब हमें इस दिशा में अब चलना है। और धीरे धीरे ढाई घंटे में सूर्य थोड़ा सा चेंज होगा, लेकिन हमें दिशा जो है वो यही रखनी है। सूर्य अभी अब जो सूर्य है वो लगभग जिस दिशा में हमें चलना है उसके अनुसार हमारे नाक के सीध में सूर्य है और सूर्य होना चाहिए। तो हो सकता थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा हो, लेकिन हमें लगभग सूर्य को नाक के सीध में रखना है और कुछ कुछ जो टाइम के बाद में ऊपर देखकर हमें चेक भी कर लेना है कि हमारी दिशा तो सही है या नहीं। दोस्तों ये पूरी प्लानिंग जो है वो मुश्किल से 15 से 20 मिनट में हो गई और उसके तुरंत बाद में उनकी सभी लोगों की जो एंजाइटी है वो बहुत कम हो गई, उनकी overthinking बहुत ही कम हो गई, वो आगे बढ़े और देखते ही देखते लगभग डेढ़ से दो घंटे के अंदर वो उस पूरे जंगल को पार कर गए और वो उस जगह पे पहुंच गए जहां पर उनको पहुंचना चाहिए था। दोस्तों इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है? इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि समस्याएं हमारे जीवन का एक इंटरनल पार्ट है, एक अनर्गल, एक ऐसी चीज़ है जो होनी बहुत ज़रूरी है। जीवन के साथ में समस्याएं जुड़ी हुई है और समस्याएं होगी तो माइंड तेज चलेगा। माइंड को जब भी कोई लक्ष्य नहीं मिलेगा कि हम जाएं कहाँ, तो माइंड बहुत ज़्यादा तेज चलेगा, हम overthinking का शिकार होंगे। लेकिन हमें उस वक्त थोड़ा सा आराम करना है, हमें थोड़ा सा रुकना है, हमें सोचना है कि हमें जाना कहाँ है। और दोस्तों जैसे ही जाने का पता चल जाए, जैसे ही हमें दिशा का पता चल जाए, अब हमें उस दिशा की ओर कदम बढ़ाना है। सबसे पहले पहला कदम बढ़ाना है और हमें धीरे-धीरे कदम बढ़ाते ही जाना है। ऐसा नहीं हो कि हम सिर्फ काम सोचने का ही करें, हमें चलने का भी काम करना है और सही दिशा में काम करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप अपनी overthinking को, अपनी एंजाइटी को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल कर पाओगे और अपने जीवन में आप बहुत ही अच्छे से अपने माइंड को एक स्वस्थ दर्जे का, दर्जे के ऊपर पहुंचा पाओगे। तो आप सभी ने इस पूरी वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको अगर ये अच्छी लगी और उस जैसा बहुत से और भी आपको अगर सिद्धांत चाहिए तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसको आप लाइक करें, आपकी बातों को हम तक कमेंट तक, कमेंट करके पहुंचाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।